भगत सिंह को शहीद आजम के नाम से भी जाना जाता था। वे 12 साल की उम्र से ही क्रांतिकारी बन गए थे। 13 अप्रैल 1919 को हुए जालियनवाला बाग हत्याकांड ने उनके दिमाग पर गहरी छाप छोड़ी थी, जिसके कारण वे वीर स्वतंत्रता सेनानी बने और अपने कॉलेज की पढ़ाई छोड़कर भारत की आज़ादी के लिए नौजवान भारत सभा की स्थापना कर डाली। जिस प्रकार से उन्होंने ब्रिटिश सरकार का मुकाबला किया, उसे भुलाया नहीं जा सकता है। उनका जन्म सितंबर 1907 में पंजाब में हुआ था और सैंडर्स की हत्या के आरोप में दोषी पाए जाने के कारण 23 मार्च 1931 को उन्हें लाहौर के सेंट्रल जेल में फांसी दे गई थी। उन्होंने 5-6 अक्टूबर 1931 को लाहौर के सेंट्रल जेल से एक धार्मिक आदमी को जवाब देने के लिए एक निबंध लिखा था, जिसने उनके ऊपर नास्तिक होने का आरोप लगाया था। भगत सिंह की उम्र उस समय 23 वर्ष की थी। इस निबंध को 1934 में प्रकाशित किया गया था और इसे युवाओं के बीच बहुत ही जबरदस्त समर्थन मिला था। कॉलेज के विद्यार्थियों ने इस किताब को बहुत पसंद किया था और इसकी बहुत सी प्रतियां भी बिकी थी। उन्होंने लिखा था कि मैं सर्वशक्तिमान परमात्मा को मानने से इनकार करता हूँ। मैं नास्तिक इसलिए नहीं बना कि मैं अभिमानी, पाखंडी या फिर निरर्थक हूँ। मैं ना तो किसी का अवतार हूँ और ना ही ईश्वर का दूत और ना ही खुद परमात्मा। मैं अपना जीवन एक मकसद के लिए न्यौछावर करने जा रहा हूँ। इससे बड़ा आश्वासन क्या हो सकता है? ईश्वर में विश्वास रखने वाला एक हिंदू पुनर्जन्म में एक राजा बनने की आशा कर सकता है। एक मुसलमान या एक ईसाई को स्वर्ग में भोग विलास पाने की इच्छा हो सकती है, लेकिन मुझे क्या आशा करनी चाहिए मैं जानता हूँ कि जिस पल रस्सी का फंदा मेरे गले लगेगा और मेरे पैरों के नीचे से तख्ता हटेगा, वो मेरा अंतिम समय होगा। पर किसी स्वार्थ भावना के बिना, यहाँ या वहाँ के बाद किसी पुरस्कार की इच्छा किए बिना मैंने अनासक्त भाव से अपने जीवन को आज़ादी के नाम कर दिया है। आगे वे लिखते हैं कि मैं यथार्थवादी व्यक्ति हूँ और अपने व्यवहार पर मैं तर्कशील होकर विजय पाना चाहता हूँ। भले ही मैं हमेशा इन कोशिशों में कामयाब नहीं रहा हूँ, लेकिन ये मनुष्यों का कर्तव्य है कि वो कोशिश करता रहे, क्योंकि सफलता तो सहयोग और हालातों पर ही निर्भर करती है। आगे बढ़ते रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति के लिए जरूरी है कि वो पुरानी आस्था के सभी सिद्धांतों में दोष ढूंढे और उसे एक-एक करके अपने मान्यताओं को चुनौती देनी चाहिए। उसे सभी बारीकियों को परखना और समझना चाहिए। अगर कठोर तर्क वितर्क के बाद भी किसी निर्णय तक पहुंचना है तो उससे विश्वास को सराहना चाहिए। उसके तर्कों को झूठा भी समझा जा सकता है, पर यह भी तो संभव है कि उसे सही ठहराया जाए, क्योंकि तर्क ही जीवन का मार्गदर्शक है। बल्कि मुझे ये कहना चाहिए कि विश्वास होना गलत नहीं है, पर अंधविश्वास बहुत ही घातक है। वह एक व्यक्ति की सोच एवं समझने की शक्ति को मिटा देता है और उसे सुधार विरोधी बना देता है। जो भी व्यक्ति खुद को यथार्थवादी कहने का दावा करता है, उसे पुरानी मान्यताओं को चुनौती देनी होगी और मेरा मानना है कि यदि आस्था तर्क के प्रहार को सहन न कर पाए तो वह बिखर जाती है। यहाँ पर अंग्रेजों का शासन इसलिए नहीं है क्योंकि ईश्वर ऐसा चाहता है, बल्कि इसलिए है कि उनके पास ताकत है और हम में उनका विरोध करने का साहस नहीं है। अंग्रेज ईश्वर की मदद से हमें काबू में नहीं रखे हैं, बल्कि वो बंदूकों, गोलियों और सेना के सहारे ऐसा कर रहे हैं और सबसे ज्यादा हमारी बेपरवाही की वजह से। मेरे एक दोस्त ने मुझे प्रार्थना करने को कहा। जब मैंने उसे अपने नास्तिक होने की बात कही तो उसने कहा कि जब तुम्हारे आखिरी दिन नजदीक आएंगे तब तुम यकीन करने लगोगे। तब मैंने कहा, नहीं मेरे प्यारे मित्र, ऐसा कभी नहीं होगा। मैं इसे अपने लिए अपमानजनक और नैतिक पतन की वजह समझता हूँ। ऐसी स्वार्थी वजह से मैं कभी प्रार्थना नहीं करूँगा। भगत सिंह को लगता था कि स्वार्थी होकर हमें परमात्मा से प्रार्थना नहीं करनी चाहिए, बल्कि खुद को अंग्रेजों के लिए इतना मजबूत कर लेना चाहिए कि हम उन लोगों का सामना कर सके।